Hello all, मैं हूँ Naira Lockdown खुलने के बाद भी लोग बाहर के खाने पीने की चीज़ से परेश कर रहे हैं ऐसे में बजार का खाना बहुत ही मिस करते हैं तो क्यों ना इसे घर पे ही बनाएं तो आज हम बनाएंगे Domino's Special Jingi Parcel यह fully पनीर और वेजिटेबल से बनता है और इस जैसे पिज़ा होता है ना वैसे ही बनता है तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का वीडियो और आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन के साथ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अब रेसिवी के लिए आपको चाहिए होंगे यह सामागरी तो वीडियो को पोस्ट करके पढ़ सकते हैं सबसे पहले तयार करेंगे स्टफिंग उसके लिए एक कडाई ले और उसमें डाले तीन बड़े चमश बटर इसकी जगे आप ऑईल भी यूज कर सकते हैं नेक्स्ट एक बड़ा चमश कटी हुई लजसन और उसे थोड़ा सा फ्राय कर लें फिर इसमें डालेंगे दो कटे हुई टमाटर और उसे पकाने के लिए एक चमश नमक और इसे हम बून लेंगे अच्छी से नेक्स्ट फिर इसमें डालेंगे एक कटा हुआ प्याज और थोड़ा हलका इसे ब्राउन होने तक बून लेंगे अब इसमें डालें कटी हुई गाजर और एक कटा हुआ शिमला मिर्च और इन्हें सौते कर लें अच्छी से अगर आपके पास गाजर नहीं है तो कोई बात नहीं ये ऑप्शनल है आप इसे स्किप पी कर सकते हैं इसकी जगे आप कोई और वेजेटेबल डाल सकते हैं सोते होने के बाद इसमें डालें एक चमज चिली फ्लेक्स आदा चमज काली मिर्श पाउडर एक पौश मैगी मसाला ये मैगी मसाला मैंने अपनी तरफ से एड़ किया है इसे जिंगी पार्टसल में काफी अच्छा टेस्ट आता है नेक्स इसमें डाले एक चमज बनेगर यानी सिर्का अब इसमें डालेंगे दो बड़े चमज टमाटो सॉस और इन्हें सबको मिक्स करके अच्छी से पका ले आप यहां चाये तो अमचूर या चाट मसाला भी डाल सकते हैं पकाने के बाद इसमें डाले 100 ग्राम कटावा पनीर और थोड़ा सा पानी एक चमज जितना और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे अमारी पनीर अच्छे से भी इसमें मिक्स हो जाएगा यहां पनीर में इंडिग्रेंट्स है जिंगी पार्सल का तो इसे आप भूले ना जब यह रैडी हो जाए तो इसे बावल में ट्रांसफर कर ले और थंड़ा ओरने के लिए छोड़ दे अब जिंगी पार्सल के लिए हम आटा तयार करेंगे तो सबसे पहले हम एक बावल लेंगे उसमें डाले एक बावल मैदा आदा चम्मच बेकिंग सोड़ा एक चोताई चम्मच बेकिंग पावडर आदा चम्मच नमक एक चम्मच चीनी पांच बड़े चम्मच दई दई खटी नहीं होनी चाहिए वरना जिंगी का स्वात अच्छा नहीं आएगा अब इन सब को अच्छे से मिला कर आटा गूत लें जिस तरीके से हम रोटी का आटा लगाते है ना उसी तरीके से आटा लगाना है आटा थोड़ा सॉफ्ट गूतना है हमें गूतने के बाद इसमें चार-पांच बराबर इस्सों में हम लोईया निकाल लेंगे अब एक लोई लेके आटे में इसे डिप करके और रोटी की तरह बेल लेंगे जिस तरीके से हम रोटी बनाते है ना उसी तरीके से द्यान रहे इसे ना जादा मोटा बेलना है और ना ही पतला थोड़ा इसे ठीक रखना है अब बेलने के बाद इसे आम ट्रेंगल शेफ देना है हमें तो देखे मैं इस तरीके से ट्रेंगल शेफ देना है मिलकुल इसी तरीके से देने के बाद इसे पानी से अच्छे से कवर कर लें ताकि बेक होने के टायम स्टॉफिंग जो है Ismae खुलेना तो अच्छे से पानी लगा लेंगे और हलके से प्रेस कर लेंगे कौने से अच्छे से प्रेस करना है ऐसे अब इसमें डालेंगे आम स्टॉफिंग थोड़ा चीज और फिर इसे कोनों से अच्छे से मिला कर अच्छे से इसको प्रेस कर लेंगे ताकि खुलेना द्यान रहे इसे बिलकुल आपको अच्छे से पैक करना नहीं तो यह बेक होते टाइम खुल सकते हैं अब बाकी बनाने से पहले अब कडाई ले उसमें एक कटोरी नमक डालें और उसमें एक स्टैंड रख ले और उसे दीमी आज पर प्रीट होने के लिए छोड़ दे ताकि वे अच्छे से गरम हो जाए तो चलिए एक को फटाफट से बना लेते हैं ये बन जाने के बाद इन कटोरी में तोड़ा सा दूद ले और इन कटोरी नमक डालें एक चम्मत चीनी मिलाकर जिंगी पार्सल पर लगा लें इसे क्या होता है कि हमारे जिंगी पार्सल बहुत सॉफ्ट बनते हैं और कलर भी बहुत अच्छा आता है अगर आप ओवन में बेक कर रहे हो तो 180 डिग्री पर 15-20 मिलाकर बेक कर दें तो देखिए बिल्कुल अच्छे से बेक हो चुके हमारे जिंगी पार्सल और बहुत दिखने में अच्छे लग रहे हैं तो चलिए हम इसे ठंडा करने रखते हैं वेक होने के बाद इसे कडाई से निकाल ले इसमें थोड़ा सा बटर लगा ले फिर इसे पाश मेंट तक कपड़े से ढखके रखते और इसी तरीके से बाकी भी बना ले और फिर इसमें चिली फ्लेक्स छिड़क दे इसे बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है जिस तरीके से हम डॉमिनोज में खाते है न उस तरीके से अब आपके जिंगी पार्सल ग्रैडी है तो इसे तोड़कर चेक करते हैं कि कैसा बना है वाव एकदम गडिया बना है अंदर से सौफ और बाहर से क्रस्पी बहुत ही अच्छा बना है और अच्छे से बिलकुल बेक हो चुका है अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज कमेंट करके बताईए और अपनी फैमली और फ्रेंड के साथ जरूर शेर करें मेरे और वीडियो देखनी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन के साथ तो मिलते हूं मैं आपसे नेक्स वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई गाईज